पिछले वर्ष 22 अप्रैल 2023 को बृहस्पति अपनी स्वराशि मीन से निकलकर अपने मित्र मंगल की राशि मेष में प्रवेश कर चुके थे। अब यही देव गुरु बृहस्पति वर्ष 2024 में दैत्य गुरु शुक्र की राशि वृषभ में गोचर करने जा रहे हैं। गुरु ग्रह वर्तमान में मंगल ग्रह की राशि मेष में मार्गी अवस्था में है। साल 2024 में गुरु ग्रह 1 मई 2024 को मेष राशि से निकलकर वृषभ राशि में गोचर करेंगे। इसके बाद गुरु ग्रह 6 मई को अस्त अवस्था में चले जाएंगे। फिर 12 जून को गुरु ग्रह रोहिणी नक्षत्र में गोचर करेंगे। इसके बाद 9 अक्टूबर को गुरु ग्रह वक्री अवस्था में आ जाएंगे। फिर अगले साल 2025 तक वक्री चाल में रहेंगे। वैदिक ज्योतिष के अनुसार साल 2024 में गुरु ग्रह कई बार अपनी चाल बदलेंगे और राशि परिवर्तन करेंगे, जिसका प्रभाव मेष से मीन तक सभी 12 राशियों पर पड़ने वाला है। इस वर्ष होने वाली महत्वपूर्ण ज्योतिषीय घटनाओं में से एक है देव गुरु बृहस्पति का गोचर। देव गुरु बृहस्पति को शुभ ग्रह के रूप में देखा जाता है और वैदिक ज्योतिष के अनुसार गुरु का गोचर बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। बृहस्पति जब गोचर करते हैं तो जिन भावों पर भी बृहस्पति की दृष्टि पड़ती है वहां अमृत के समान शुभ दृष्टि डालते हैं, जिससे व्यक्ति को शुभ परिणामों की प्राप्ति होती है। बृहस्पति को ज्योतिष में जीव भी कहा गया है। बृहस्पति शनि के बाद दूसरे मंद गति से चलने वाले ग्रह माने गए हैं और यह लगभग तेरह महीने में एक राशि का भ्रमण कर दूसरी राशि में गोचर कर जाते हैं। यह राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। दोस्तों, अब डिटेल में जानते हैं कि गुरु के गोचर से वृषभ राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा। मई से जून महीने तक स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। लंबी यात्रा पर जाना पड़ सकता है। कार्यस्थल में जबरदस्त परिणाम मिलेंगे। पारिवारिक जीवन में खुशियां आएंगी। संतान की कामयाबी से मन प्रसन्न होगा। गुरु गोचर से प्रभाव आपका प्रेम जीवन पर पड़ेगा। आप प्यार के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार रहेंगे। इस साल लव मैरिज हो सकती है। वैवाहिक जीवन में चल रही समस्या में कमी आ सकती है। देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि के लिए अष्टम भाव और एकादश भाव के स्वामी हैं। अपने इस गोचर काल में देवगुरु बृहस्पति आपके प्रथम भाव में यानी कि आपकी ही राशि में विराजमान होंगे। बृहस्पति देव का यह गुरु गोचर 2024 वृषभ राशि में ही होने के कारण आपके लिए विशेष प्रभावशाली साबित हो सकता है। आपके दो अकारक भावों के स्वामी होने के कारण देव गुरु बृहस्पति शुक्र की राशि में अधिक अनुकूल परिणाम नहीं देते हैं। अष्टम भाव के स्वामी का आपकी राशि में गोचर करना आपको गुप्त विद्याओं और गुप्त ज्ञान प्रदान करने में मदद करेगा। आप ज्योतिष, रिसर्च आदि विषयों में या किसी गुप्तचर सेवा में बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं और उसमें आपको सफलता मिल सकती है। आप दान, धर्म, तंत्र, मंत्र जैसे कार्य भी कर सकते हैं। एकादश भाव के स्वामी का आपकी राशि में जाना आर्थिक लाभ के योग बनाएगा। आप धन प्राप्त करने की दिशा में प्रयासरत नजर आएंगे और इसके लिए जितना हो सकेगा उतनी कोशिश करेंगे। इससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा, लेकिन इन भावों के स्वामी का आपकी राशि में होना आपके स्वास्थ्य के लिए अधिक अनुकूल नहीं कहा जा सकता है। आपको उदर रोग और चयापचय मेटाबॉलिज्म से संबंधित समस्याएं परेशान कर सकती हैं। यहाँ स्थित देव गुरु बृहस्पति आपके पंचम भाव पर दृष्टि डालेंगे, जहाँ पर केतु विराजमान हैं। यह आपकी संतान के लिए अच्छा रहेगा, उनमें संस्कारों की वृद्धि होगी और वह अपने जीवन में उन्नति करेंगे। guru gochar 2024 यदि आप किसी प्रेम संबंध में हैं तो देव गुरु बृहस्पति का गोचर आपको उस प्यार के लिए कुछ भी कर गुजरने वाला बना सकता है और आप किसी भी हद तक जाने को तैयार रहेंगे। देव गुरु बृहस्पति की ही कृपा से आपका प्रेम विवाह भी इस वर्ष हो सकता है। यहाँ स्थित बृहस्पति आपके सप्तम भाव को भी पूर्ण सप्तम दृष्टि से देखेंगे, जिससे आपके वैवाहिक जीवन में चली आ रही समस्याओं में बहुत हद तक कमी आ सकती है। भले ही शनि की दृष्टि भी आपके सप्तम भाव पर होगी, लेकिन उन चुनौतियों को दूर करने में बृहस्पति का महत्वपूर्ण योगदान होगा और आपके रिश्ते को बचाए रखने की पूरी कोशिश करेंगे। बृहस्पति की नवम दृष्टि आपके नवम भाव पर यानी भाग्य भाव पर होने से आप धर्म कर्म के लिए तीर्थाटन करेंगे। परिवार के साथ और कभी अकेले शुभ और तीर्थ स्थानों पर जाकर देवी देवताओं के दर्शन करेंगे। इससे आपको संतुष्टि मिलेगी। अत्यधिक पूजा करना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है, इसलिए नियमबद्ध होकर आराम से पूजा करके अपने इष्ट देव को मनाने से आपको सफलता मिलेगी। 3 मई से 3 जून के बीच जब बृहस्पति अस्त अवस्था में होंगे तो इस दौरान स्वास्थ्य समस्याओं के प्रति विशेष सावधानी बरतें, आप बीमार पड़ सकते हैं। वर्ष के अंतिम महीनों में जब 9 अक्टूबर से बृहस्पति वक्री अवस्था में आ जाएंगे, तब आपको अपने वैवाहिक जीवन में कुछ तनाव का सामना करना पड़ सकता है। धन को लेकर आप और आपके जीवन साथी के बीच कुछ कहा सुनी हो सकती है। आपके जीवन में ससुराल पक्ष के लोगों का बड़ा हस्तक्षेप हो सकता है, जो आपको परेशानी दे सकता है। संतान पक्ष को लेकर आप थोड़े चिंतित रहेंगे। लंबी यात्राओं में कुछ समस्याएं हो सकती हैं, इसलिए पूरी तैयारी से जाएं। वृषभ राशि वालों के लिए सबसे अच्छा उपाय, इस उपाय से आपकी काफी हद तक परेशानियां कम हो सकते हैं। आपको गुरुवार के दिन से शुरू करके गुरु बृहस्पति के बीज मंत्र ग्रा ग्री ग्रौ स गुरुवे नम का नियमित जाप करना चाहिए।